हे गाइस, आप सभी का welcome है Gurukul Hub यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज लेकर आया हूं और न्यूज है Delhi Police Constable Recruitment को लेकर। जी हां, 5000 के आसपास पदों के लिए ये भर्ती प्रक्रिया आएगी। ठीक है, कब से फॉर्म ऑनलाइन शुरू होंगे, कब से आप आवेदन कर सकते हैं, एज कितनी रहने वाली है, क्या एज का क्राइटेरिया रहेगा, वो मैं यहां पर बात करूंगा। आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन कितनी होनी चाहिए और अगर आप दिल्ली से बाहर के निवासी हैं यानी कि किसी और राज्य में रहते हैं तो आपको किस प्रकार आवेदन करना है, कितनी आपको छूट मिलेगी, वो सारी बातें आज की इस वीडियो में मैं करने वाला हूं। और ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है अगर आप दिल्ली पुलिस में जाने का एक सपना बनाकर बैठे हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले गाइस मैं बता दूं कि हमारी वेबसाइट है www.gurukitab.com, जहां पर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे SSC, railway, Delhi police, UP police, state level कोई भी एग्जाम है, बैंक का एग्जाम है, तो सभी प्रकार की ई बुक पीडीएफ आप हमारी इस वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। टेस्ट सीरीज भी किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, मॉडल टेस्ट आप डाउनलोड करना चाहते हैं वो आपको मिल जाएगा। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं वो भी आप हमारी वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। www.gurukitab.com ये हमारी वेबसाइट। सभी पीडीएफ की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दे रखे हैं, वहां से भी आप जाकर पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए गाइस आ जाते हैं अपने मेन टॉपिक पर। Delhi Police Constable Recruitment 2022 का ये रिक्रूटमेंट है और एक्चुअली ये 23 में होने वाला है। ठीक है, अभी बहुत सारा समय है हालांकि, लेकिन कोई भी एग्जाम जब होता है तो उसके लिए हमें पहले से तैयार होना पड़ता है। दिल्ली पुलिस की भर्ती प्रक्रिया हर 3 साल में एक बार होती है। ठीक है, पहले 2020 में हुई थी, अब 2023 में यह भर्ती प्रक्रिया होगी। तो सबसे पहला सवाल यह है कि 2023 में अगर यह भर्ती प्रक्रिया होगी तो ऑनलाइन फॉर्म कब से आएंगे? तो जी ऑनलाइन फॉर्म की जो डेट है वो है आपकी 9 जनवरी 2023। बहुत ज्यादा समय है। आप कहोगे गुरुजी अभी तो बहुत सारा समय है, है ना। देखिए समय बहुत तेजी से निकलता, बहुत तेजी के साथ। अगर आप तैयार नहीं हैं, अगर पहले से तैयार नहीं रहेंगे तो बहुत जल्दी से समय निकल जाएगा। आपको तैयारी पहले से ही करनी पड़ेगी, है ना। तो 9 जनवरी 2023 से आपके ऑनलाइन फॉर्म फिल किए जाएंगे, जो 12 फरवरी मेरे ख्याल से इसकी लास्ट डेट रहेगी, है ना। वो तो चलो जब नोटिफिकेशन आएगा आपको लास्ट डेट भी पता चल जाएगी। फिलहाल आपका आ, मकसद होना चाहिए इस एग्जाम को पास करना और उसके लिए 9 जनवरी से 2023 से ऑनलाइन आवेदन किए जाएंगे। अब एक बड़ा सवाल यह आता है कि जिसके एज क्राइटेरिया क्या है। तो हर वो बच्चा जो 18 साल का है और 25 साल तक की उसकी उम्र है वो इसके लिए आवेदन कर सकता है, अनरिजर्व कैटेगरी के लिए और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए, ठीक है। साथ ही अगर हम ओबीसी की बात करें तो ओबीसी में यहाँ पर तीन साल छूट मिलती है, 18 से 28 साल ओबीसी, ठीक है, और 18 से यहाँ पर 30 साल, दो साल एक्स्ट्रा हो गया एससी एसटी के लिए। तो ये यहाँ पर एज क्राइटेरिया रहने वाला है। अब सवाल ये आता है कि अगर आप दिल्ली के निवासी नहीं हैं, यूपी से हैं, राजस्थान से हैं, हरियाणा से, हरियाणा के बहुत सारे बच्चे दिल्ली पुलिस के लिए आवेदन करते हैं, और अगर वो ओबीसी कैटेगरी से हैं या एससी एसटी कैटेगरी से हैं तो क्या उनको ये एज का बेनिफिट मिलेगा? तो जी हाँ, बिल्कुल आपको ये एज वाला बेनिफिट मिलेगा। तीन साल की ओबीसी की छूट अगर आपको अपने राज्य में मिल रही है तो इसमें भी मिलेगी, है ना, तीन साल की छूट और एससी एसटी के लिए पांच साल की छूट। तो ऐसा नहीं है क्योंकि दिल्ली पुलिस जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट की नौकरी है, स्टेट की नहीं है, ठीक है, इसलिए आपको यहां पर पूरा बेनिफिट उसका मिलेगा। तो इस बात से आप बेफिक्र रहिए, ठीक है। अब आती है बात क्वालिफिकेशन की। क्वालिफिकेशन जो यहां पर मांगी जाती है वो मांगी जाती है ट्वेल्थ पास, ठीक है, ट्वेल्थ पास किसी भी स्ट्रीम से, एनी स्ट्रीम, चाहे आप आर्ट साइड के बच्चे हैं, चाहे कॉमर्स साइड के हैं, चाहे साइंस साइड से हैं, ठीक है, आप किसी भी साइड से आपने ट्वेल्थ पास कर रखे, कितने भी मार्क्स हैं, परसेंटेज का कोई क्राइटेरिया यहाँ पर अलग से नहीं है कि साठ परसेंट होना चाहिए, पचपन परसेंट होना चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है। केवल पास आप होने चाहिए, ट्वेल्थ पास आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन ट्वेल्थ पास आप 9 जनवरी 2023 से पहले हो जाने चाहिए। अगर कोई ट्वेल्थ में चल रहा है और उसका रिजल्ट 9 जनवरी के बाद आता है तो वो आवेदन नहीं कर सकता, ठीक है। अगर आवेदन करते भी हो तो वो कैंसिल हो जाएगा, क्लियर। तो 9 जनवरी 2023 से पहले आपका ट्वेल्थ पास हो जाना जरूरी है। समझ में आ गई बात? तो बिल्कुल आप इसके लिए भी आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। अब सवाल यह आता है कि इसमें क्या-क्या चीज आती है जी। आपका सबसे पहले होगा रिटन टेस्ट, रिटन टेस्ट, ठीक है, 100 मार्क्स का। फिर आता है फिजिकल टेस्ट, ठीक है, फिजिकल टेस्ट आपका होगा, एंड आपका होगा मेडिकल टेस्ट। ये तीन मानक हैं जो फुलफिल करने पर, जिनको पास करने पर आप फाइनली दिल्ली पुलिस में सिपाही के पद पर नियुक्त किए जाते हैं। रिटन टेस्ट आपका 100 क्वेश्चन 100 मार्क्स के, और ये आपका एग्जाम जो है इसकी डेट अभी एग्जैक्ट डेट निर्धारित नहीं की गई है, लेकिन टेंटेटिव बता दिया गया है मई 2023 में आपका ये एग्जाम रहेगा। तो अभी आपके पास एक साल से भी ज्यादा समय है बेहतर तैयारी के लिए, ठीक है। फिजिकल टेस्ट उसके बाद होगा और फिर होता है मेडिकल टेस्ट, ठीक है। तो मई 2023, अभी तो फरवरी 2022 ही चल रहा है, अभी तो काफी समय है, बट कोई भी ड्रीम है मैं एक रियल सच्चाई पर आना चाहता हूं कि कोई भी ड्रीम है, कोई भी आपका सपना है, कोई भी आपने अपने मन में एक सपना संजो रखा है सरकारी नौकरी का, वो एक दिन में पूरा नहीं होता। उसके पीछे बहुत लंबा समय होता है, बहुत लंबी तैयारी होती है, बहुत लंबा संघर्ष होता है, बहुत लंबी तपस्या होती है, है ना। तो वो तपस्या, वो संघर्ष, वो तैयारी आपको आज से ही शुरू करनी है, आज से ही बिल्कुल लग जाना है और एक अपने आप में एक, एक टारगेट सेट कर लेना है कि हाँ मुझे ये दिल्ली पुलिस का एग्जाम जरूर पास करना है, क्योंकि यहां पर आपके पास वक्त है और आपको वक्त से पहले ये पता चल गया है कि आपका एग्जाम आ रहा है जी दिल्ली पुलिस का। एक साल से ज्यादा समय है, डट के तैयारी कीजिए। 100 क्वेश्चन आपका आएगा, हर एक क्वेश्चन को अपनी प्राथमिकता के साथ पढ़िए, है ना, क्योंकि जब क्वेश्चन कम है, कंपटीशन टफ होता है, तो वहां एक एक मार्क्स की बहुत बड़ी फाइट होती है, बहुत लंबी लड़ाई रहती है। तो एक एक क्वेश्चन को प्राथमिकता के साथ, प्रायोरिटी के साथ तैयार कीजिए। कोशिश कीजिए कि मैक्सिमम से मैक्सिमम क्वेश्चन आप यहां पर अटेम्प्ट कर पाए। तैयारी ऐसी कीजिए, पेपर सेट लगाइए, है ना, डेडिकेशन के साथ जुट जाइए, डेफिनेटली स्कोर अच्छा करेंगे तो डेफिनेटली आपका सिलेक्शन भी कंफर्म हो जाएगा। तो तैयारी ज्यादा से ज्यादा मार्क्स की यहां पर अभी से सोच के चलिए। अभी से ये मत सोचिए कि 55 आ जाए या 60 आ जाए तो मेरा होगा कि नहीं होगा, 70 आ जाए तो मेरा होगा या नहीं होगा। आप 100 में से 100 की तैयारी करके चलिए, है ना, 100 में से 100 की तैयारी कीजिए, 90 95 जितने भी आएंगे उतने पे सिलेक्शन आपका कंफर्म तय हो जाएगा, क्योंकि अभी आपके पास समय है। हाँ, जनवरी में फॉर्म आएगा, जब आपको पता चलेगा भाई तैयारी के लिए अब समय इतना है, तो सब शायद आप उतना बेहतर परफॉर्मेंस ना दे पाए। वो एक रिवीजन का समय होता है, वो अपनी तैयारी को निखार देने का समय होता है। बट ये जो समय है एक साल का, ये आपकी तैयारी को करने का समय है। तो बिल्कुल वो सब युवा जो 18 से 25 साल के अंडर में आ रहे हैं, है ना, कैटेगरी को छोड़कर, वो सब तैयारी में जुड़ जाइए। ट्वेल्थ पास आपकी हो चुकी है तो बिल्कुल लग जाइए, दिल्ली पुलिस का सपना आपका शीघ्र अतिशीघ्र जरूर से पूरा होगा। तो आज की वीडियो में बस यही था, यही ज्ञान आप तक पहुंचाना था। आई होप की वीडियो आपको पसंद आ गई होगी। वीडियो पसंद आ गई लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए दोस्तों के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया आपका अपना channel Gurukul hub YouTube channel subscribe कीजिए।